Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो चलिए आज का हमारा टॉपिक है इंटीग्रेशन ऑफ द, कौन से टाइप के फंक्शन हम पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं integration of the modulus type of function. तो मॉडुलस टाइप ऑफ फंक्शन के इंटीग्रेशन लेते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहला सवाल इसमें मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, ये है ज़ीरो से लेकर के hundred pi, okay, integration of under root of one minus cos two x का डी एक्स, ये दिया हुआ आपके पास one minus cos two x का डी एक्स। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, इसको सॉल्व करने के लिए आपको जीरो से लेकर के हंड्रेड पाई, एंड आप जानते हैं formula one minus cos two x equal to कितना होता है, टू साइन स्क्वायर एक्स। तो टू साइन स्क्वायर एक्स यहाँ पे आ जाएगा, two sine square x, okay. So root two तो कांस्टेंट है, बाहर ले लीजिए, जीरो से लेके हंड्रेड पाई। अब देखिए कभी भी आप याद रखिए कि mod of x square, sorry under root of x square का जो रूट निकलता है वो मॉड एक्स निकलता है। तो यहाँ पे कितना निकलेगा, under root of sine square x जो निकलेगा वो आपके पास निकलेगा साइन एक्स का डी एक्स, ओके। अब काम की बात देखिए, जो साइन एक्स का मॉड है, साइन एक्स के मॉड का जो टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है, एक टाइम पीरियड होता है पाई, ठीक है ना। तो एक टाइम पीरियड ही हुआ करता है पाई। तो मतलब ये जो फंक्शन है इसका इंटीग्रेशन हंड्रेड बार रिपीट हो रहा है। तो कौन सी थ्योरम लगती है, देखिए रूल जो लगता है क्या लगता है, अगर जीरो से लेकर के एन टी तक अगर आपका कोई function f x d x हो और जिसमें उसका पीरियड क्या हो, टी हो, अगर इसका पीरियड टी हो, सो क्या रूल लगता है, हम्म, एन बिलोंग्स टू इंटीजर है यदि, तो एन बाहर आ जाता है और जीरो से लेकर के क्या हो जाएगा टी तक, जो इसका पहला पीरियड होगा, और एफ एक्स आप डी एक्स आप एफ एक्स को इंटीग्रेट करिए तो यहाँ पे टू अंडर रूट टू तो बाहर रहेगा, हंड्रेड इसका पीरियड है बाहर आ गया, तो ज़ीरो से लेकर के पाई और मॉड ऑफ साइन एक्स ये जो है डी एक्स है। अब ज़ीरो से लेकर के पाई फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन एक्स पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी इसको, तो रूट टू इंटू हंड्रेड और ज़ीरो से लेकर के पाई साइन एक्स का डी एक्स। अब आप इसको इंटीग्रेट कर लीजिए, under root two into pi sine x का इंटीग्रेशन कितना होता है, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, तो माइनस बाहर ले आ जाइए, यहाँ पे कॉस एक्स है और लिमिट ज़ीरो से लेके पाई, तो माइनस रूट टू ओके और पाई, और कॉस एक्स की वैल्यू है cos pi minus cos zero, तो minus root two pi cos pi की value minus one minus one, okay minus one minus one कितनी हो गई माइनस टू, हंड्रेड मैं यहाँ पे भूल गया हंड्रेड लिखना, माइनस रूट टू हंड्रेड, तो रूट टू है ओके, और कितना आ चुका है माइनस टू, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया और साथ में यहाँ हंड्रेड भी है जो मैं भूल गया हूँ, उसको आप लोग लिख लीजिए। तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो आंसर कितना आ जाएगा two hundred root two. Pi तो था नहीं, मैंने पाई की हंड्रेड की जगह पाई लिख दिया था, हंड्रेड था ओके। सो आंसर कितना आ जाएगा रूट टू से माइनस टू का मल्टीप्लाई हंड्रेड के साथ हो जाएगा तो कितना हो जाएगा? Minus two hundred root two, minus minus plus हो गया तो इसका आंसर होगा टू हंड्रेड रूट टू। इसको थोड़ा सा अच्छा सा मैं कर देता हूँ, आप लोग को देखने में दिक्कत हो रही होगी, इसको मैं थोड़ा सा इरेज करके सही से लिख देता हूँ तो प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। देखिए तो किस तरीके से इसको लिखेंगे हम लोग, हम्म, तो देखिए यहाँ पे है रूट टू इंटू हंड्रेड और साइन एक्स का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, तो माइनस बाहर, यहाँ पे कॉस अपर लिमिट है पाई माइनस कॉस जीरो, ठीक है ना। So minus root two into hundred और कॉस जीरो, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन और ये भी माइनस वन, तो माइनस टू हो गया। तो फाइनली आंसर आ चुका है हमारे पास में minus minus plus two hundred root two. So this is your answer. चलिए तो एक और अगला क्वेश्चन लेता हूँ मैं यहाँ पर। क्वेश्चन क्या है देखिए, जीरो से लेके टू पाई और mod of sine x d x. तो अभी अभी मैंने बताया कि इसका जो बेसिक पीरियड है पाई और पाई का ये कितने गुना है दो, तो दो बाहर आ जाएगा जीरो से लेकर के पाई और साइन एक्स का डी एक्स, ठीक है ना। जीरो से लेकर के पाई साइन एक्स इतना जाता है और आपको पता है कि इतने का एरिया कितना होता है टू, तो directly answer two into two भी कर सकते हैं, आंसर कितना आएगा इसका फोर यूनिट, ये इसका आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मॉडुलस की प्रॉपर्टी पर बेस्ड इंटीग्रेशन फंक्शन का क्वेश्चन। ओके क्वेश्चन लिखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके पास में है जीरो से लेकर के टू पाई और यहाँ पर है साइन क्यूब का थीटा डी थीटा कर लो या एक्स डी एक्स कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, वेरिएबल से कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। अब देखिए फिर से यहाँ पर जो है इसका फंडामेंटल पीरियड कितना है पाई, तो टू को बाहर ले लीजिए, जीरो से पाई, और ये हो गया कितना साइन एक्स का होल क्यूब, इसको आप लिख सकते हो पहले का डी एक्स। अब देखिए साइन एक्स की वैल्यू जीरो से पाई में क्या होती है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव, तो पॉजिटिव है तो ये रूट के बाहर आ जाएगा, तो टू सॉरी मॉड के बाहर आ जाएगा जीरो से लेके पाई, ये बेसिकली कितना हो जाएगा साइन क्यूब एक्स और डी एक्स। अब प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है, f of two a minus x is equal to यदि एफ एक्स हो, तो यहाँ पे अपने पास जो फंक्शन बन रहा है इसमें टू ए की जगह कौन खेल रहा है, pi minus x equal to f of x ही दिख रहा है, तो ये क्या हो जाएगी लिमिट ब्रेक हो जाएगी। तो यहाँ से अब इसके बाद क्या हो जाएगा टू इंटू टू बाहर आ गया और लिमिट हो गई कितनी जीरो से लेके पाई बाई टू, और यहाँ पे साइन क्यूब एक्स का डी एक्स, ठीक है ना, प्रॉपर्टी लगा दीजिए तो साइन क्यूब एक्स का डी एक्स हो चुका है तो फोर। अब इसमें वॉलिस थ्योरम लगाइए, देखिए तो वॉलिस थ्योरम के लिए क्या चलता है, इसमें ऊपर की पावर एक से कम करते जाइए तो थ्री माइनस वन टू आ चुका है, ओके। और फिर इसके बाद आगे आप ऑड नंबर से और कम करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, पहले एक माइनस करना पड़ता है, फिर दो माइनस करना पड़ता है, तीन माइनस करना पड़ता है, तो, तो इस तरीके से थ्री माइनस वन ऊपर चलेगा और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आएगा थ्री, ठीक है, नीचे आ जाएगा थ्री, क्लियर हो गया। और थ्री में से अगला टू माइनस करेंगे तो कितना आएगा? वन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है ना? तो <clears throat> ऊपर ऑड सब्ट्रैक्शंस होते हैं और नीचे क्या होते हैं? इवन सब्ट्रैक्शंस होते हैं, ठीक है ना? तो ऊपर odd number of subtraction one से शुरू होते हैं और इसमें इवन सब्ट्रैक्शन तो ये फाइनली वन पे एंड हो रहा तो यहाँ पे वन लगाई तो four into two upon three so answer कितना आ गया? एट बाई थ्री मित्रों, यहाँ पे मैंने वॉलिस थ्योरम लगाया है तो अगर आपको वॉलिस थ्योरम नहीं बनती है तो आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी। वॉलिस थ्योरम का कंसेप्ट यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है। और यहाँ पे यदि वन आता है तो वन होता है, यदि टू आता है तो पाई बाई टू का हम इस्तेमाल करते हैं। चलिए। चलिए, देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने? तो अगला क्वेश्चन हमारे पास है इंटीग्रेशन ऑफ़ ज़ीरो से लेकर के पाई, यहाँ पे हमारे पास है mod of cos x d x ठीक है? तो देखिए मॉड ऑफ़ कॉस एक्स जो ज़ीरो से लेकर पाई में जो बिहेवियर होता है, यहाँ पे दो क्वाड्रेंट है, एक में पॉजिटिव होता है, एक में नेगेटिव होता है। तो आप ये देखिए कि ये ज़ीरो कब होता है तो मॉड एक्स के अंदर की चीज़ जो है उसको ज़ीरो से कंपेयर करिए। तो cos x equal to zero से कंपेयर किया तो ब्रेकिंग पॉइंट क्या आ गया x equal to pi by two. तो जो अपना इंटीग्रेशन है वो जाएगा ज़ीरो से लेके pi by two mod of cos x d x और एक टूटेगा अपने पास क्या पाई बाई टू से लेकर के pi mod of cos x का डी एक्स। अब ज़ीरो से लेके पाई बाई टू में फ़र्स्ट क्वाड्रेंट कॉस पॉजिटिव होता है तो सीधे सिंपली हो जाएगा ज़ीरो से लेके pi by two cos x d x. और ये क्या होता है, सेकंड में नेगेटिव होता है तो ये एक माइनस साइन बाहर आ जाएगा और पाई बाई टू से लेकर के पाई ये हो जाएगा कॉस एक्स का डी एक्स। चलिए कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स होता है, तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन हो गया साइन एक्स ज़ीरो से पाई बाई टू, ओके, और माइनस कॉस एक्स का इंटीग्रेशन फिर से माइनस साइन एक्स तो ये प्लस हो जाएगा और ये हो गया sine x pi by two से लेकर के पाई, ठीक है ना। तो देखिए साइन एक्स का ग्राफ है ज़ीरो से लेके पाई बाई टू, मैं तो ट्रिक लगाऊँगा। देखिए इधर का पार्ट की वैल्यू कितनी होती है वन, और अगले पार्ट की भी वैल्यू कितनी होती है पाई बाई टू से लेके पाई की साइन एक्स के लिए होती है वैल्यू वन, ठीक है ना। तो जो मतलब कुल मिला करके साइन एक्स की बात की गई है, कॉस एक्स की वैल्यू ज़ीरो से लेके पाई बाई टू की तक की वैल्यू कितनी होती है अपने पास में, ज़ीरो से लेके पाई बाई टू तक आधा एरिया है, इसको आप सॉल्व कर लो, इतना ज़्यादा इसमें चक्कर मत पड़ो, आप इसको सिंपली सॉल्व कर लो तो बहुत आसान हो जाएगा, नहीं तो इसमें कंसेप्ट से आप थोड़ा सा भ्रमित हो जाओगे। तो साइन पाई बाई टू कितना हो जाएगा, वन माइनस ज़ीरो ये हो गया वन, और ये कितना हो जाएगा साइन पाई ज़ीरो और माइनस, अच्छा बीच में यहाँ पे माइनस लगा हुआ था, ओके तो गलती हो गई, तो यहाँ पे बीच में लगा लीजिए माइनस और ज़ीरो माइनस माइनस वन तो वन और प्लस वन, आंसर कितना आ गया इसका two, so two is your correct answer.